दोस्तों, घर के मजबूत काम के लिए आपको चाहिए कि आप उसे पानी ज़रूर दें। अब जब हम घर का काम करवाते हैं तो ऐसे वक्त में आपके इंजीनियर्स आपसे कहते हैं कि घर को पानी दीजिए, पर आपको पता नहीं होता कि कौन से पार्ट को कितने दिन तक पानी देना है। तो यहीं पर अगर हम बात करते हैं दोस्तों, अगर आप अपने घर के लिए ओपीसी सीमेंट का इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे वक्त में आपको कम से कम सात से लेकर दस दिन तक उसे पानी देना है धूप के सीजन में। और वहीं पर अगर आप पीपीसी सीमेंट का इस्तेमाल करते हो तो आपको धूप के सीजन में 10 से लेकर 14 दिन तक पानी कम से कम देना है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं दोस्तों कॉन्क्रीट की, यानी कि जहां पर आते हैं आपके कॉलम, फुटिंग, पीसीसी और स्लैब, ऐसी चीज़ों को आपको कम से कम सात से लेकर पंद्रह दिन तक उसे पानी ज़रूर देना है। और अगर आपका ब्रिक वर्क है, प्लास्टर वर्क है या फिर टाइलिंग वर्क है तो उसे आपको कम से कम सात से लेकर दस दिन तक पानी ज़रूर देना है। और अगर आप दो टाइम पानी देते हैं तो ये तो अच्छी बात होती है दोस्तों, यानी कि सुबह के वक्त और शाम के वक्त, ये दोनों टाइम अगर आप अपने काम को पानी देते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात होती है। तो दोस्तों, जितना ज़रूरी है आप अच्छे क्वालिटी का मटेरियल इस्तेमाल करना, उतना ही ज़रूरी है आपके काम के लिए क्यूरिंग का पीरियड।